दोस्तों, आप लोगों को पता है कि राजकोट के अंदर एक gaming zone में आग लगे, लगने के कारण लगभग 32 लोगों की मौत हुई है। अभी मौत की वजह एग्जैक्टली सामने नहीं आई है, लेकिन बहुत हद तक जो है वो आग की वजह सामने आ भी चुकी है। मतलब उसको गवर्नमेंट की तरफ से अभी क्लैरिफाई नहीं किया गया है कि एग्जैक्ट वजह यही थी, लेकिन वहां पर जो चश्मदीद हैं उन्होंने इस चीज को क्लैरिफाई कर दिया है कि वहां पर आग लगी क्यों। gaming zone बेसिकली क्या होता है, हम लोग एक बार उसको समझने की कोशिश करते हैं कि जहां पर एंटरटेनमेंट के पूरे साधन उपस्थित होते हैं। मैं इसकी शुरुआत करना चाहूंगा आज मोबाइल फोन की जो लत बच्चों को लग चुकी है, जो पेरेंट्स आज बच्चों को मोबाइल फोन दिखाते हैं वही मोबाइल फोन के ऊपर गेम खेलने लगते हैं और यूट्यूब शॉर्ट्स देखने लगते हैं। ये धीरे धीरे इतना दिलचस्प हो जाता है कि जब भी बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ में बाहर जाते हैं तो वो जिद करने लगते हैं कि हमें जो है वो उस gaming zone के अंदर जाकर गेम खेलना है, जिस प्रकार से हम लोग घर के ऊपर घर पर जो है मोबाइल खेल मोबाइल के अंदर गेम खेल रहे थे। मतलब जो मोबाइल फोन की लत है वही उसको gaming zone की तरफ लेके जाती है और गेम खेलने का इतना दिलचस्प, इतना जबरदस्त चस्का जो है वो आज के युवाओं को लग चुका है कि अगर कोई दोस्त घर पे बैठा है, अगर कोई दोस्त विदेश के अंदर है, किसी दूसरे देश में भी है, तो भी वो आसानी से ऑनलाइन गेमिंग जो है वो कर सकते हैं। हाल ही में क्या हुआ है कि TRP gaming zone है गुजरात के राजकोट के अंदर, वहां पर आग लगी है। तो gaming zone के अंदर बहुत सारे एंटरटेनमेंट के साधन होते हैं, गेम खेलने के लिए वहां पर बहुत सारे कंप्यूटर्स लगे रहते हैं, कंप्यूटर के साथ में बहुत सारे पावर सर्किट्स होते हैं, बहुत बड़ा एक पूरा का पूरा हम लोग कह सकते हैं कि जोन होता है। वहां पर छोटे हों, बड़े हों, बच्चे हों, हर व्यक्ति जो है वहां पर गेम खेल सकता है। अच्छा, एक्चुअली एक्चुअली में हुआ क्या है, ये पूरा का पूरा ढांचा आप लोग ध्यान से देखिए। इस ढांचे को आप लोग जब ध्यान से देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको व्हाइट कलर इसके अंदर दिखाई दे रहा है। इसमें साफ तौर पर जाहिर है कि कोई भी यहां पर सीमेंट का कंस्ट्रक्शन नहीं है। जब इस gaming zone को बनाया गया था 2020 के अंदर दो एकड़ जमीन के अंदर इसको बनाया गया था, तो दो एकड़ जमीन के अंदर पूरा का पूरा ढांचा खड़ा है। ढांचे की सबसे बड़ी कमी यह है कि ढांचे के अंदर कोई भी सॉलिड पिलर नहीं है। ये पूरा ढांचा टीन शेड के ऊपर खड़ा है, लकड़ियों के ढांचे जो है वो खड़े किए गए हैं और पूरी तरीके से ये टीन शेड से कवर है। गर्मी से बचने के लिए इसके अंदर थर्माकोल का भी यूज किया गया था और वही थर्माकोल जो है वो आग लगने का कारण बना। और ये आग लगने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से पूरा का पूरा ढांचा जो है वो ध्वस्त होता हुआ आप लोगों को दिखाई दे रहा है। इस gaming zone के अंदर बहुत सारी फायर ब्रिगेड जो है वो यहां पर काम कर रही हैं ताकि वहां पर लोगों को, बच्चों को बचाया जा सके। इनके अंदर अब तक जो है वो ये बताया जा रहा है कि 19 बच्चे जो है उनकी भी इसके अंदर मौत हुई है। मौत की वजह जो सामने आई है मैं अभी आप लोगों के सामने रखता हूं। आप लोग देख सकते हैं कि पूरी की पूरी बिल्डिंग जो है वो तहस नहस हो चुकी है। ये पूरी बिल्डिंग तीन मंजिला थी और तीन मंजिला बिल्डिंग के अंदर जो तीसरी मंजिल थी वहां से नीचे उतरने का केवल एक छोटा सा सकरा रास्ता था। टू वे होना चाहिए था लेकिन केवल एक सकरा रास्ता था। इस बिल्डिंग की सबसे बड़ी कमी ये थी कि जो जाने के लिए रास्ता था वही आने के लिए भी रास्ता था। जबकि जब भी किसी भी बिल्डिंग को, कोई कमर्शियल बिल्डिंग है जहां पर कमर्शियल एक्टिविटीज हो रही हैं, वहां पर फायर की एनओसी ली जाती है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट।
जो भी डिपार्टमेंट है फायर का, वहां से अधिकारी आते हैं और उस कमर्शियल बिल्डिंग को देखते हैं कि यहां पर आने और जाने का दोनों अलग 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 रास्ता है कि नहीं है, यहां पर फायर के एक्सटिंग्विशर लगे हुए हैं कि नहीं, कल को मान लो आग भी लग जाए तो आसानी से बुझाया जा सके, इसके लिए वहां पर पर्याप्त साधन उपस्थित हैं कि नहीं है। इसके बाद में ही एक एनओसी जो है वो जारी की जाती है। खास बात यह है कि इस बिल्डिंग के लिए कोई भी एनओसी नहीं ली गई थी और एनओसी ना लेने के कारण भी बहुत सारी मुश्किलें जो है पहले भी इसको झेलनी पड़ी थी। साथ में ही एक ही रास्ता था आने और जाने के लिए। अच्छा, थोड़ा सा आप लोग यहां पर देखेंगे कि ये बिल्डिंग जो है वो पूरी तरीके से तहस नहस हो चुकी है। जो भी स्ट्रक्चर खड़ा था वो पूरी तरीके से नीचे ध्वस्त हो चुका है। मतलब अगर आप लोग अब जाकर वहां पर देखेंगे तो केवल और केवल राख आप लोगों को नजर आएगी। टोटल चार व्यक्ति इसके ऑनर थे, ठीक है। चार व्यक्तियों में से दो व्यक्ति जो हैं इनको ऑलरेडी वहां पर अरेस्ट किया जा चुका है। वैसे तो इन्होंने जैसे ही आग लगी थी उसके बाद में मोबाइल फोन को स्विच ऑफ कर लिया था, लेकिन इनमें से दो व्यक्ति जो है इनको ऑलरेडी अरेस्ट किया जा चुका है। जब आप लोग गुजरात के अंदर जाएंगे तो गुजरात के दक्षिण पश्चिम के अंदर एक जिला है जिसका नाम है राजकोट, और ये राजको ही राजकोट की घटना जो है वही बताई जा रही है। यहां पर इस game zone जो है इसका नाम था टीआरपी। टीआरपी के अंदर आप लोग मान के चलिए कि वहां पर लगभग 500 लोग आप एक साथ जो है वो गेमिंग जोन के अंदर गेम खेल सकते थे। हुआ क्या कि ये बात है शनिवार की। शनिवार के दिन जिस गेम जोन के अंदर गेम खेलने की जो प्राइस थी वो पांच सौ रुपए रखी गई थी, लेकिन शनिवार वीकेंड होने के कारण वही जो रेट थी पांच सौ रुपए से घटाकर नब्बे रुपए कर दी गई थी। और नब्बे रुपए आने के बाद सभी लोगों के अंदर यह होड़ लग गई कि आखिरकार हम भी वहां पर गेम खेलेंगे। और वहां पर जहां पर पांच सौ लोगों की जगह थी वहां पर लगभग ये मान के चले कि सात सौ आठ सौ लोग जो है वहां पर पहुंच चुके थे गेम खेलने के लिए। बच्चे सभी लोग जो है वहां पर मौजूद थे। ये जो फॉर्म आप लोग देख रहे हैं, ये फॉर्म जब भी कोई भी बच्चा गेम जोन के अंदर एंटर कर रहा है टीआरपी के अंदर, तो उस फॉर्म को फिल करने के बाद ही वहां पर एंटर कर पाता था। इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि अगर कल को कोई भी दुर्घटना होती है तो इसका जिम्मेदार TRP game zone नहीं होगा, वो खुद के लिए जिम्मेदार होगा, ऐसा इसके अंदर लिखा हुआ है। ये ऑलरेडी जो है वो फॉर्म फिलअप करवाया था ताकि इनकी कोई भी जिम्मेदारी वहां पर नहीं रहे, ठीक है। ये बच्चों के यहां पर हस्ताक्षर है, सिग्नेचर है, और इसमें यानी कि एंटर करने के बाद ही बच्चे जो है वहां पर गेम जोन के अंदर जा सकते थे। ये तो एक छोटी सी घटना मैं आप लोग को बता रहा हूं। इससे भी और भयानक घटना जो है वो दिल्ली के अंदर हुई है। दिल्ली के अंदर नवजात जो बच्चों का हॉस्पिटल है उस हॉस्पिटल के अंदर आग लग गई है, जिससे बहुत सारे नवजात बच्चे जो है उनकी डेथ भी हो चुकी है। देखिए, भारत के अंदर जब भी कोई एक्सीडेंट होता है, आग लगती है, उसके बाद में ही यहां पर एक्शन लिया जाता है। वहां के जो डीएम है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, उन्होंने कहा है कि राजकोट के अंदर जितने भी गेम जोन है उनको पूरी तरीके से बंद कर दिया जाए। लेकिन आप लोग सोचकर देखिए कि ये घटना कोई पहली तो है नहीं, इससे पहले भी कई बार जो है वो घटनाएं घट चुकी हैं। कभी दिल्ली के अंदर आग लगती है, कभी गुजरात के अंदर आग लगती है। जैसी आग की घटना होती है उसके बाद में उसके बाद में ही ये सब तामझाम जो है वो दिखाने के लिए किए जाते हैं प्रशासन की तरफ से कि हमने सारे game zone बंद कर दिए हैं। अब ये जो game zone है इसके अंदर अभी हाल ही में आग लगी क्यों है उसके कारण की हम लोग वजह जानते हैं। देखिए बेसिकली क्या है कि ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो था वो लकड़ियों के ऊपर खड़ा था और यहां पर game zone में एंटर करने के लिए सीढ़ियां थी। जिस दिन यानी कि शनिवार के दिन जब यहां पर game zone पर काफी भीड़ थी तो सीढ़ियों का रिपेयरिंग की जा रही थी और रिपेयरिंग करते वक्त सीढ़ियों की वेल्डिंग की जा रही थी। वेल्डिंग से चिंगारी जो है वो निकलकर उस लकड़ी के ऊपर जाकर लगती है और धीरे धीरे वहां पर आग फैलना शुरू होती है। आग भले ही धीरे धीरे फैल रही थी, लेकिन जैसे ही उसने एक बार आग पकड़ी वो मिनटों के अंदर, मुश्किल से पांच से आठ मिनट के अंदर पूरी बिल्डिंग के अंदर जो है वो फैल गई थी और सभी लोगों को अपनी चपेट के अंदर ले लिया था। तो एक छोटी सी आग की चिंगारी ने पूरे इस gaming zone को ध्वस्त किया और बहुत सारे लोगों की इसके अंदर जान गई है। देखिए बेसिकली बात क्या है कि हमारे यहां पर प्रशासन की एक नाकामयाबी हम लोग कह सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि सबसे पहले तो इतना बड़ा game zone जो कि 2020 से चल रहा था, इसके लिए फायर की एनओसी क्यों नहीं ली गई थी, जबकि टाइम टू टाइम जो है वो ये क्रॉस वेरिफिकेशन होना चाहिए कितनी कमर्शियल बिल्डिंग्स ऐसी हैं जिन्होंने फायर की एनओसी नहीं ले रखी है और जिन्होंने ले रखी है उनकी भी एक लिस्टिंग जो है वो की जाए। हम लोग इसको ऑनलाइन भी कर सकते हैं कि जिनके पास में शहर के अंदर एनओसी है उसकी लिस्ट जो है हम लोग ऑनलाइन जो है उसको अपलोड कर सकते हैं और जिनके पास में नहीं है उनको ब्लैकलिस्ट किया जा सकता है। लेकिन एक्चुअली में क्या है कि ये सारा जो तामझाम आप लोग देखते हैं इसमें पैसा बहुत आता है और यही पैसा जो है प्रशासन को खिलाया जाता है ताकि जो भी वहां पर मान लीजिए कि खर्च लगने वाला है, हो सकता है कि मान लीजिए कि मैं अपना game zone खोलना चाहता हूं और वहां पर 10 लाख रुपए का खर्च मुझसे होने वाला है, 10 लाख मेरी जेब के अंदर है और 10 लाख मैं खर्च करने वाला हूं, लेकिन फायर की एनओसी लेने के लिए 1 लाख मुझे खर्च करना पड़ेगा। मतलब 10% हिस्सा मैं केवल और एनओसी लेने के लिए खर्च कर रहा हूं। मैं अगर जेब से दस हजार रुपए खर्च करके प्रशासन के साथ में सेटलमेंट कर लूं ताकि मुझे एनओसी ना लेनी पड़े, यही पूरा मामला जो है ऐसे सामने निकल कर आता है। तो बेसिकली क्या होता है कि यहां पर अभी आग लग चुकी है, इसको आग को कंट्रोल तो ऑलरेडी कर लिया गया है क्योंकि पूरा ढांचा ही जल चुका है, अब तो कंट्रोल करने की बात ही कहीं पर नहीं रह गई है। तो बेसिकली बात यह है कि जब भी ऐसी घटनाएं होती हैं तो हमेशा उसके बाद में ही कदम क्यों उठाया जाता है, और इसकी अगर मूल जड़ में हम लोग देखें तो दो लोग इसके लिए जिम्मेदार है। पहला जिम्मेदार तो प्रशासन है जिन्होंने इसका क्रॉस वेरिफिकेशन नहीं किया कि कौन सी कमर्शियल बिल्डिंग के पास में एनओसी नहीं है। दूसरे जिम्मेदार वो पेरेंट्स हैं जिन्होंने अपने बच्चों को मोबाइल फोन की लत लगा रखी है, जिनको गेम खेलने की वहां पर लत है, क्योंकि घर पे भी मोबाइल फोन को लेकर बैठे रहते हैं और जैसे ही वो बाजार के अंदर जाते हैं ऐसे game zone को देखकर वहां पर जो है वो एंट्री लेते हैं कि हमें भी गेम जो है वो खेलना है। जबकि ये जो है वो बेसिकली एक पूरा एडिक्शन के अंदर फंसा हुआ है। आप देखिए कि आज भारत के अंदर कितने जो बच्चे हैं वो मोबाइल फोन के गेम एडिक्शन के अंदर लगे हुए हैं। आप लोग मुझे बताइएगा कि क्या वाकई में यहां पर गलती किसकी है। मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा, लेकिन एक भारी नुकसान जो है वो आज जनता को उठाना पड़ा है। तो आप मुझे एक बढ़िया सा अच्छा सजेशन दीजिएगा कि आखिरकार इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।